Welcome students, आज हम देखेंगे TORCH इन्फेक्शन ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। तो सबसे पहले तो मैं आप सबसे सॉरी बोलूँगी, जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो मुझे सपोर्ट करते हैं और मेरे वीडियोस को देखते हैं, लाइक करते हैं, हालांकि लाइक करना भूल जाते हैं, फिर भी मैं सबका thanks करूँगी जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये चैनल आपका है तो इसे सपोर्ट करिए। और मैं सॉरी इसलिए बोलूँगी क्योंकि मैं काफ़ी लंबे गैप के बाद आपसे बात कर रही हूँ और ये मेरे थ्रोट इन्फेक्शन जो चल रहा है, जो थ्रोट का प्रॉब्लम है, उसके वजह से आ, मुझे ये प्रॉब्लम हो रही है। लैरिंजाइटिस की प्रॉब्लम है मुझे बीच-बीच में, तो प्रॉब्लम होती है बोलने में, इसलिए मैं थोड़ा वीडियो नहीं बना पा रही थी। तो चलिए मैं कोशिश करती हूँ, और अभी थोड़ा मैं बेटर हूँ, पर वॉइस बिल्कुल से अभी एकदम से फाइन नहीं है। तो होप करती हूँ कि जो भी मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगी आपको समझ में आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, TORCH इन्फेक्शन ड्यूरिंग प्रेगनेंसी क्या होता है। तो ये जो प्रेगनेंसी में जो वुमेन होती है उसको काफ़ी इन्फेक्शन जो होते हैं वो कभी-कभी many infection can be found in a women, यानी कि जब वुमेन जो होती है वो प्रेग्नेंट होती है तो बहुत सी वुमेन्स ऐसी होती है जो ड्यूरिंग दी प्रेगनेंसी उनमें काफ़ी इन्फेक्शन देखने को मिलता है। सब ऑफ जो these infection होते हैं वो transmitted through the pregnant mother to her foetus. जब वुमेन जो होती है ड्यूरिंग दी प्रेगनेंसी उसको इन्फेक्शन होता है किसी भी टाइप का, तो वो क्या होता है, ट्रांसमिट होता है उसके फीटस पे। कैसे होता है, मदर को, मतलब जो प्रेग्नेंट मदर होती है वो अपने फीटस को भी क्या कर सकती है, इन्फेक्टेड कर सकती है। ठीक है, वो कैसे करेगी, थ्रू दी प्लेसेंटा करेगी, वो हम आगे आगे स्लाइड में देखेंगे। तो जो TORCH होता है वो एक ग्रुप ऑफ सिमिलर इन्फेक्शन है, यानी कि जो TORCH है वो एक इन्फेक्शन है। इसके आगे हम अभी स्लाइड में देखेंगे कि TORCH है क्या। तो वो उसमें क्या होता है कि एक ग्रुप ऑफ इन्फेक्शन है जो कि सिमिलर टाइप के इन्फेक्शन होते हैं। ठीक है, इसलिए इसको एक ही ग्रुप में रखा गया है। तो it's include following four type of infections. ठीक है, तो जो TORCH इन्फेक्शन होता है इसमें ये जो फोर टाइप के इन्फेक्शन देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि एक तो होता है T for toxoplasmosis, O for other infections, R for rubella और C for cytomegalovirus, H for herpes simplex virus. ठीक है, वायरस। तो कहने का मतलब है कि ये आपको याद कर लेना है। टी स्टैंड कहाँ करता है, ओ से जो होता है सिफिलिस हो गया, और जो मतलब जो कंजेनाइटल इन्फॉर्म ये जो ट्रांसमिट होती है एसटीडी, जो सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीजेज होती हैं उसके वजह से जो ये हम इसको अदर में रख रहे हैं। तो toxoplasmosis, other infections, rubella, cytomegalovirus, herpes simplex virus. तो ये आप अभी हमने देखा ये सारे इसके फुल फॉर्म, ठीक है। तो जो TORCH इन्फेक्शन होता है वो किसके वजह से होता है, cause severe anomalies in the foetus, यानी कि जो TORCH इन्फेक्शन के वजह से, के कारण से जो ये इन्फेक्शन है अगर प्रेग्नेंट वुमेन में हो जाते हैं तो इसके वजह से क्या होगा, सीवियर एनोमलीज हो जाएंगी फीटस पे, मतलब बहुत ज़्यादा उसमें क्या होंगी, कंजेनाइटल डिफॉर्मिटीज़ पाई जाएंगी, ठीक है। और कुछ कभी-कभी तो ऐसा होता है कि समटाइम लॉस, फीटल लॉस, यानी कि कभी-कभी जो होता है वो फीटल लॉस भी देखा जाता है, यानी कि कुछ-कुछ जो स्टिल बर्थ हो जाती है, अबॉर्शन हो जाते हैं, वो इन्हीं सब के वजह से होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं टॉक्सोप्लाज्मोसिस। तो ये इन्फेक्शन जो होता है किसकी वजह से होता है, इंट्रासेलुलर प्रोटोजोआ के वजह से होता है, जिसको कि टॉक्सोप्लाज्मा गोंडाई बोलते हैं, ठीक है। ये जो होता है पैरासाइट्स होते हैं, ये जो पैरासाइट्स ये कॉज, ये कॉज बाय द पैरासाइट, ये जो होते हैं पैरासाइट के वजह से होते हैं, जो कि cat are the primary source इसको माना गया इन्फेक्शन का। कैट्स को, जो लोग घरों में कैट्स देखने को मिलती हैं, ये भी पेट एनिमल ही होता है, लेकिन ये इस इन्फेक्शन के लिए प्राइमरी सोर्स माना गया, प्राइमरी सोर्स माना गया, ठीक है, जो कि ह्यूमन, ह्यूमन बीइंग में इससे ट्रांसमिट होता है। तो ये जो होता है कैसे होता है, जब क्या होता है कि consuming infected and raw meat, under cooked meat, ठीक है, जो इन्फेक्टेड जो मीट होता है और जो अनकुक्ड होता है या ठीक से पका नहीं होता है, कच्चा मीट होता है, उसको जब हम लोग कंज्यूम करते हैं तो उसके वजह से, यानी कि उसको हम जब लेते हैं तो अपने फूड में, तो उसके वजह से ये इन्फेक्शन कैच हो सकता है। और केयरलेस हैंडलिंग के वजह से, जो कि कैट की फीसेस होती हैं, जब कैट फीसेस होती हैं, उस कैट की जो फीसेस होगी उसको ठीक से मिस हैंडलिंग नहीं की जाएगी, ग्लव्स वगैरह पहन के या इस तरीके से, तो भी ये कैच होता है, ठीक है। तो ये मेन कॉजेज हो गए इसके। अब ये जो ट्रांसमिशन होता है infection from the pregnant women to her foetus, कुछ भी जो इन्फेक्शन होता है वो मदर से फीटस में कैसे होगा कि it around the ten to, ये जो टॉक्सो हम जो अभी देख रहे हैं टॉक्सोप्लाज्मोसिस, ये जो होता है ten to fifteen percent during first transmission में अगर ये हो रहा है, जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है, अगर ये अराउंड दी फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है तो ten to fifteen percent chances उसके हो रहे हैं इंक्रीज होने के, किसके, मतलब इन्फेक्शन के। और thirty to sixty percent during the second and third transmitter transmission में, ये जो ट्राइमेस्टर होता है सेकेंड और थर्ड जो ट्राइमेस्टर होता है उसमें ये चांसेस थर्टी से सिक्सटी परसेंट हो जाते हैं। अगर वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में होता है तो ये इन्फेक्शन जो होता है टेन टू फिफ्टीन परसेंट तक होता है, ठीक है। लेकिन इसके opposite, in contrast during the first trimester, अब जब फर्स्ट ट्राइमेस्टर में अगर वो काफ़ी इन्फेक्टेड है तो उसमें क्या होगा कि अगर मदर में पहुँच चुका है तो क्या होता है, बच्चे तक पहुँच गया तो हाई रिस्क होता है डैमेज होने के टू दी अनबॉर्न बेबी, जो कि इंट्रायूट्राइन बेबी है उसके डैमेज होने के चांसेस हैं, यानी कि हाई रिस्क हो जाता है। हाई रिस्क इन्फेक्टेड अगर बेबी हो गया तो वो क्या होगा, सर्वाइव नहीं करेगा ड्यूरिंग दी फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, which decrease in the duration of the pregnancy increase. और जैसे जैसे प्रेगनेंसी इंक्रीज होती जाती है तो ये जो रिस्क होगा वो डिक्रीज होता जाता है और बिकम ज़ीरो परसेंट हो जाता है and at the end of the pregnancy में, यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में इसको ज़्यादा रिस्क होता है, ठीक है। और अगर हम जीका वायरस इन्फेक्शन की बात करें जीका की, तो ये ड्यूरिंग दी प्रेगनेंसी जो होता है जब ये कॉज होता है तो इसके वजह से क्या होगा कि जो मैक जो माइक्रोसेफेली होगा और अदर कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटीज़ हो जाती हैं डेवलपिंग फीटस में और न्यूबॉर्न में, ठीक है। तो जो जीका इन्फेक्शन होता है ये भी जो होता है प्रेगनेंसी में होता है और इसके वजह से काफ़ी प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशन होते हैं, जैसे कि fetal loss, same like TORCH infection, ये भी एक TORCH इन्फेक्शन का ही माना गया है क्योंकि क्योंकि इसमें भी क्या होता है सेम TORCH की तरह ही इन्फेक्शन हो रहा है, जैसे कि फीटल लॉस हो गया, स्टिल बर्थ हो गया और प्री ये जो प्री टर्म बर्थ यानी कि जो प्रीमेच्योर डिलीवरी होती है, ठीक है। और women to child transmission can can either occur in utero, यानी कि जो infection infection the first trimester of the pregnancy related to the congenital Zika syndrome और in the perinatal period via breast feeding, okay. यानी कि जीका वायरस जो होता है इन्फेक्शन ड्यूरिंग जो प्रेगनेंसी होगा वो डेवलपिंग फी, फीटस में और न्यूबॉर्न में क्या करता है, माइक्रोसिफेली और अदर कंजेनाइटल एनॉमलीज को कॉज करता है। और जो प्रेगनेंसी में जीका इन्फेक्शन के कारण जो होती है प्रेगनेंसी के काफ़ी कॉम्प्लिकेशन भी होते हैं, ठीक है, जैसे कि such as fetal loss, still birth और आ, ये प्रीमेच्योर डिलीवरी वगैरह होती है इसमें, ठीक है ना, ये भी इसमें देखने को मिलता है। और मदर टू चाइल्ड ट्रांसमिशन है तो प्रेगनेंसी में मतलब जो मदर से प्रेगनेंसी में क्या हो सकता, जो अगर प्रेग्नेंट वुमेन जो होती है इससे इन्फेक्टेड होती है तो चाइल्ड में भी वो क्या होगा, ट्रांसमिट हो जाता है थ्रू दी प्लेसेंटा के, ठीक है। तो जो <clears throat> पेरिनेटल पीरियड में ये जो होता है ब्रेस्ट फीडिंग के थ्रू होता है, ठीक है ना। और ये जो होता है related to congenital Zika syndrome इसको हो, कह मतलब इससे जो होता है प्रेगनेंसी के ट्रांसमिशन ये जो ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर में इन्फेक्ट जो ट्राइमेस्टर होता है इन्फेक्शन कंजेनाइटल जीका सिंड्रोम से रिलेटेड होता है, ये जो आप देख रहे हैं जीका सिंड्रोम से रिलेटेड होता है, ठीक है।
और जो मैटरनल जो सिम्टम्स होते हैं टॉक्सोप्लाज्मोसिस के, ये जो होते हैं एसेम्टो, असिम्टोमेटिक होते हैं, यानी कि इसमें कोई भी सिम्टम देखने को नहीं मिलेगा मोस्ट ऑफ द केसेस में, ठीक है। लेकिन इन सम वुमेन में क्या होता है, फॉलोइंग फीचर देखने को मिलते हैं, जैसे कि mild fever, headache, enlarge lymph node होगी उसकी, और जो सिम्टम होते हैं वो निमोनिया के भी होते हैं मदर में। और जो फीटस होता है उसमें क्या इफेक्ट होगा कि उसका जो होता है फीटस के चांसेस जो होते हैं इंक्रीज हो जाते हैं, किसके, मिसकैरेज के होंगे, हाइड्रोसिफेली होगा उसमें, माइक्रोसिफेली होगा, और उसमें जो होता है कोरियो, जो कोरियोडो रेटिनाइटिस हो जाती है उसमें, ठीक है ना, तो ये होता है। और हेपेटोमेगाली होगा और आई you ji are होगा, I U G R mean intrauterine growth retardation होगा उसमें, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें होते हैं। अब को ये देखिए इसमें क्या होता है, जो मिसकैरेज तो होता है, मतलब अबॉर्शन हो जाएगा, और इसमें हाइड ये जो हाइड्रोसिफेली होती है ये buildup of the fluid in the cavities, मतलब in the cavities within the brain, ठीक है ना, यानी कि उसमें क्या होगा, फ्लूइड फिल्ड हो जाएगा, यानी कि एक्स्ट्रा फ्लूइड जो होता है वो uh, उस उसमें फॉर्म हो जाएगा ब्रेन के अंदर, ठीक है। तो ये तो हो गया हाइड्रो हाइड्रोसिफेली। मैक्रोसिफेली में जैसे एक, एक ऐसी कंडीशन होती है तो इन विच जो होता है कि जो बेबीज़ का जो हेड होता है वो सिग्निफिकेंटली स्मॉल होता है than the in comparison to normal, ठीक है। और जो कोरियो जो ये कोरोइडियो रेटिनाइटिस होती है, इसका मतलब होता है it is the inflammation of the choroid, यानी कि जो थिन पिगमेंटेड जो वस्कुलर कोटिंग होती है आई की, उसमें इन्फेक्शन हो जाता है। और रेटिन जो रेटिना होती है आई की, यानी कि उसमें इन्फेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये होता है। और जो हेपेटोमेगाली होती है, इसमें तो पता ही है कि ये इस जो लीवर होगा वो इनलार्ज हो जाएगा और इंट्रायूट्राइन ग्रोथ रिटार्डेशन हो जाएगा इसमें, ठीक है। यानी कि जो बेबी होगा वो इंट्रायूट्राइन में उसका कोई भी प्रोग्रेस नहीं होगी, ग्रोथ उसकी रुक जाएगी। स्टिल बर्थ मतलब अबॉर्शन हो जाएगा, मतलब डेड अबॉर्शन तो नहीं, मतलब बर्थ होगा लेकिन डेड बेबी बॉर्न होगा उसका, ठीक है। प्रिवेंशन जो होगा स्प्लीनोमेगाली हो जाएगी, जो <clears throat> मतलब इन सबसे हमको प्रिवेंट करना है, ठीक है। स्प्लीनोमेगाली का मतलब स्प्लीन जो होती है वो इनलार्ज हो जाएगी और मेंटल रिटार्डेशन भी होगा। देखिए ये आप देख सकते हैं इसमें कि स्मॉल हेड हो जाएगा इसमें, और जो इसमें जो होता है ये देखिए आप ब्रेन कैल्सिफिकेशन हो जाएगा, यानी कि ब्रेन में जो होता है फ्लूइड तो होता ही है कैविटीज़ में उसके फुल फुलफिल हो जाता है, और इसमें कैल्शियम भी उसका जो होता है वो मतलब कैल्सिफिकेशन का मतलब होता है कैल्शियम डिपॉजिटिश डिपोजिशन होना स्टार्ट हो जाता है। और स्मॉल आई होती है, कैटरेक्ट होगा, यानी कि आई की भी बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, जैसे कैटरेक्ट हो गया और जो कंजक्टिवाइटिस हो गई, कंजक्टाइमा कंजक्टाइवा में देखिए इन्फेक्शन हो जाता है। और उसका जो होता है ये कोरिडो रेटिनाइटिस होती है, रेटिना में इन्फेक इन्फ्लामेशन हो जाएगा और हार्ट डिफेक्ट हो जाएगा, इनलार्ज स्प्लीन हो जाएगा जिसको हमने स्प्लीनोमेगाली बोलते हैं। और जो हेपेटाइटिस एंड जॉन्डिस हो जाएगी क्योंकि जो लीवर होता है वो हेपेटोमेगाली यहाँ पे उसको हो जाता है। और निमोनिया के सिम्टम देखने को मिलते हैं, यानी कि लंग की प्रॉब्लम। और स्किन जो होती है वो स्किन हेमरेज भी होना हो सकता है। तो कहने का मतलब फीटस में भी इसमें प्रॉब्लम आती है। तो प्रिवेंशन वही है कि जिसकी जिन कॉजेज से ये हो रहा है उसको दूर करना है, जैसे कि रॉ यानी कि कच्चा मीट और जो अनकुक्ड यानी कि अनपका जो मीट होता है उसको नहीं लेना है, यानी कि पूरी तरीके से वो अगर कुक नहीं है तो उसको कंज्यूम नहीं करना है। और जो ईट जो ये जो कैट फिशेस होती हैं इसको क्या करना है, इसको ठीक से केयरलेसली इसको पिकअप नहीं करना है, पिक नहीं करना है, इसको केयरफुली इसको क्या करना है, पिक करना है, हैंडलिंग इसकी ठीक से करनी, ग्लव्स वियर करके इस तरीके से, ठीक है। और जो टॉक्सो प्लाज्मोसिस वगैरह जो होता है इसका जो ट्रीटमेंट होता है, अगर हम देखें ट्रीटमेंट की बात करें तो पायरीमिथामाइन और सल्फोडाइजा सल्फ जो सल्फाडाइजा डाइजीन होता है इसको मिला के दिया जाता है। इसमें जो पायरीमिथामाइन होती है वो twenty five M G once a day देते हैं और जो सल्फाडाइजिन होती है वन ग्राम देते हैं इसमें। और इसको इस ओरली जो होती है ओरली देना पड़ता है फो, फोर टाइम्स अ डे, यानी कि एक दिन में इसको चार बार देना पड़ता है, ठीक है। और इसमें ये जो ट्रीटमेंट होता है वो करता है कि prevent infection from the pregnant women to the fetus, यानी कि जो इन्फेक्शन होता है प्रेग्नेंट वुमेन से फीटस में मतलब नहीं पहुंचाएगा, उसको ये प्रिवेंट करेगा, ठीक है। और जो ये वाला ट्रीटमेंट, और जो पायरोमेथामाइन होता है ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है ड्यूरिंग दी फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में इसको नहीं दे सकते। तो इसके बदले में क्या देना होता है, स्पायरामाइसिन देना होगा, ठीक है। और ट्रीटमेंट यूजुअली इसमें वन एंड हाफ मंथ तक इसका किया जाएगा। अब हम देखते हैं रुबेला। तो रुबेला जो होता है वो कंजेनाइटल वायरस डिजीज़ होती है, स्प्रेड होती है जैसे टच करने से और एक दूसरे के कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट में आने से, यानी कि कम्युनिकेबल डिजीज़ होती है। ये जो होती है इसको जर्मन मीजल्स भी बोलते हैं। इसका जो कॉज होता है वो वायरस होता है जो कि टोगा वायरस फैमिली से होगा। और ये जो इन्फेक्शन होगा मेनली स्प्रेड होगा ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, ठीक है, ड्रॉपलेट के थ्रू ही होता है, यानी कि पर्सन टू पर्सन। और ये जो होता है जर्मन मीजल्स इसको बोलते हैं, ये देख लीजिए कुछ कंजेनाइटल जो कंजेनाइटल रुबेला सिंड्रोम होता है इसमें इसमें जो डेफनेस, कैट कैटरेक्ट और हार्ट डिजीज़ मेन होते हैं। इसमें इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी भी हो जाएगी, यानी कि जो इंटेलेक्चुअल जो एबिलिटी होती है वो कम हो जाती है, लीवर जो होता है और स्प्लीन होता है जो वो डैमेज हो जाता है। हम इससे पहले भी टॉक्सोप्लाज्मोसिस में देख चुके हैं कि ये स्प्लीनोमेगाली और हेपेटोमेगाली उसमें हुआ था। और इसमें क्या होता है कि माइल्ड इलनेस भी होती है, जैसे कि रैशेस हो जाएंगे, देखिए बॉडी में रैशेस हो जाते हैं जिसकी वजह से माइल्ड इलनेस भी होगी, फीवर भी होगा, लो ग्रेड फीवर होगा इसमें, ठीक है। और इसमें जो होता है वुमेन आर ओनली द ये जो ह्यूमन बीइंग, ये जो ये जो रुबेला वायरस है इसमें जो होता है ओनली द ह्यूमन बीइंग इसके रिजर्वायर होते हैं, का ये रिजर्वायर ह्यूमन बीइंग रिजर्वायर रहेगा इसका। और ये जो होता है जो स्प्रेड होता है जब इन्फेक्टेड पर्सन जो होता है कफ करेगा, स्नीजिंग करेगा तो ये इन्फेक्टेड हो मतलब दूसरे पर्सन में भी पहुंचेगा। और infection during the pregnancy can cause miscarriage, अगर ये प्रेगनेंसी के समय अगर ये होता है तो उससे मिसकैरेज होगा, सीरियस जो बर्थ डिफेक्ट होंगे उसमें डेवलप होंगे बेबी में, जिसमें कि जो हम ये सब देख चुके हैं अभी, ठीक है। अच्छा, अब हम देखते हैं रुबेला को कंटिन्यू करेंगे कि इसकी जो ड्यूरिंग दी जो इफेक्ट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी क्या होगा। तो this infection from the pregnant women to fetus through the placenta, ये उसमें पहुंच जाएगा, रीच करेगा किसमें, मदर से फीटस में थ्रू प्लेसेंटा के थ्रू पहुंच जाएगा। और इसमें बहुत सारी मालफॉर्मेशन होते हैं फीटस में अगर फिर फीटस इन्फेक्शन इसमें पहुंच गया तो। और ये स्प्रेड होगा ड्यूरिंग दी फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, और जब ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर में मतलब पहुंचता है तो बेबी में, तो इसमें क्या होगा कि चांसेस जो होते हैं मालफॉर्मेशन के बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और ठीक है, ये देखिए रुबेला जो होता है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो होता है ये सीरियस कॉम्प्लिकेशन करता है वुमेन में, जबकि वो प्रेगनेंसी में अगर वो इन्फेक्टेड हो जाती है रुबेला से, तो ये इससे जो होता है ये कॉज करते हैं mainly it can cause still birth और मिसकैरेज हो जाएगा, लाइफ लॉन्ग डिसेबिलिटी हो जाएगी और सीवियर बर्थ डिफेक्ट भी होंगे, ठीक है। और ये ये जो होता है कंपेयर जो कंपैरेटिवली जो होता है लेस होता है ड्यूरिंग दी सेकेंड ट्राइमेस्टर, यानी कि फर्स्ट के इन कंपैरिजन में सेकंड में ये कम इसके देखने को मिलेगा, इसके जो रिस्क होते हैं। और ये जो होता है फॉलोइंग मालफॉर्मेशन में भी present in women congenital rubella के, वो इसमें देखने को मिलते हैं। यानी कि ये जो इन्फेक्शन होगा ज़्यादातर फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ज़्यादा चांसेस है पहुंचने के मदर से फीटस में, सेकेंड ट्राइमेस्टर में इसमें पहुंचने के चांसेस कम है फीटस तक, ठीक है। अगर ये पहुंच गया तो देखिए डेफनेस होता है, कैटरेक्ट्स होता है, कार्ड कार्ड जो हमने अभी डायग्राम में देखा था, कार्डियक मालफॉर्मेशन होगा। और these three are classical defect found in the newborn with the congenital rubella. ये जो तीन डिफेक्ट दिख रहे हैं ये ज़्यादा कॉमन है, ठीक है। जो रुबेला होता है अदर में इसमें कंजेनाइटल जो होती है ग्लाइकोमा ग्लूकोमा हो जाएगा कंजेनाइटल, और इसमें रेटिनोपैथी हो जाएगी जो कि हम आगे आगे देख चुके हैं, इसलिए दोबारा रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। माइक्रोसेफेली, हाइड्रोमेगाली और intrauterine growth retardation, mental retardation और ये जो एनीमिया होगा, और इसके साथ साथ इसमें मिसकैरेज और स्टिल बर्थ के भी चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। और अगर इसका डायग्नोज करें तो detection of IgM rubella antibodies in the infant soon after birth indicate the presence of congenital rubella, ठीक है। अगर एकदम बर्थ के बाद, ठीक है, सून आफ्टर बर्थ, अगर सून आफ्टर बर्थ का मतलब इमीडिएटली आफ्टर बर्थ इसको अगर चेक किया जाता है किसको, आईजीएम रुबेला एंटीबॉडीज़, और उसमें ये डिटेक्ट हो रही है, पाई जा रही है, तो ये इंडिकेट करती है कि प्रेजेंस ऑफ कंजेनाइटल रुबेला, यानी कि बच्चे में जो है कंजेनाइटल रुबेला जो है वो प्रेजेंट है, ठीक, मतलब उसको इंट्रायूट्राइन ग्रोथ, मतलब इंट्रायूट्राइन लाइफ से भी ले से ही कंजेनाइटल रुबेला प्रेजेंट है। As IgM antibody do not cross the placenta, जबकि जो होती है, जो ये जो होती है आईजीएम एंटीबॉडी जो होती है वो क्रॉस नहीं कर पाती है प्लेसेंटा को, तो it's present, it is the indication through they are produce inside the uterus. तो ये इसका इंडिकेशन है कि जो मदर है उससे तो ये क्रॉस नहीं हुई है, लेकिन जो फीटस है उसमें क्या है, ये पाई जा रही है inside the uterus, in the foetus में, ठीक है। तो ये जो है कंजेनाइटल रुबेला हो गया कहलाएगा। और detection of the rubella specific IgM antibody जो होती है मोर देन सिक्स मंथ, ठीक है, अगर ये मोर देन सिक्स मंथ भी बेबी में डिटेक्ट हो रही है, पाई जा रही है, तो ये as the antibodies obtained from the mother has disappeared by this time. अगर ये जो एंटीबॉडीज़ है डिटेक्ट की जाए की गई आफ्टर द सिक्स मंथ, तो इसका मतलब कंजेनाइटल रुबेला। जब क्योंकि क्या होता है कि जो एंटीबॉडीज़ मदर से ली जाती हैं, ऑब्टेन की जाती हैं, वो क्या हो जाती है, डिसअपियर हो जाती हैं सिक्स मंथ तक का, ठीक है। और कंजेनाइटल रुबेला जो होता है वो इज़ अ क्रॉनिक इन्फेक्शन, ये क्या है, एक क्रॉनिक इन्फेक्शन है। सो दैट द इन्फेक्टेड, जो इन्फेक्टेड है बेबी शुड बी आइसोलेटेड। तो इन्फेक्टेड बेबी को क्या करना चाहिए, आइसोलेट रखना चाहिए, थोड़ा अलग रखना चाहिए सबसे, और नेसेसरी प्रिकॉशन उसमें लेने चाहिए, ठीक है। और जो ऑब्स्टेट्रिक मैनेजमेंट क्या करेंगे उसका, कि रुबेला जो होता है, अगर if rubella infection occur during the first trimester, तो अगर वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में अगर उसको हो रहा तो approximately fifty to sixty percent chances foetus के क्या है, मालफॉर्मेशन होने के चांसेस हैं, बहुत ज़्यादा उसमें मालफॉर्मेशन डेवलप हो सकता है। कितना, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट अगर वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में डिटेक्ट हो रहा है, ठीक है, अगर वो पहुंच चुका है। अगर if infection occur during early second trimester, यानी कि अर्ली सेकेंड ट्राइमेस्टर में अगर ये इन्फेक्शन डिटेक्ट हो रहा है, मतलब पहुंच रहा है तेरह से सोलह हफ्ते में, तो इसका मतलब क्या होता है, about to sixteen to twenty percent chances है फीटस के मालफॉर्मेशन होने के, ठीक है, मालफॉर्मेशन उसमें होने के इतने Sixteen to twenty percent chances है, यानी कि दोनों में ही चांसेस है कि वो मालफॉर्मेशन ही होगा बच्चे में, ठीक है। सो मैनी मालफॉर्मेशन उसके हो सक होंगे। तो इसका मतलब क्या है कि so it is the appropriate, मतलब इसका appropriate to the terminate of the pregnancy, यानी कि इसका जो मेन जो इसका प्रिवेंशन है वो यही है कि जो uh, मतलब जो ट्रीटमेंट है, जो मतलब इसमें क्या करना चाहिए, टर्मिनेट करना चाहिए प्रेगनेंसी को दोनों केस में, दोनों सिचुएशन में, चाहे वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में देखने को मिल रहा हो या सेकंड ट्राइमेस्टर में, तो प्रेगनेंसी को कंटिन्यू नहीं रखना चाहिए, क्योंकि क्या होगा, मालफॉर्मेशन तो दोनों में है ही है। प्रिवेंशन होंगे इसमें कि एमएमआर वैक्सीन, रुबेला वैक्सीन। तो रुबेला वैक्सीन मीन जो एमएमआर वैक्सीन होता है, ये वैक्सीन जो होता है ये सबकुटेनियसली दिया जाता है, और ये कब दिया जाता है, fifteen to eighteen month of age में दिया जाता है, ठीक है। और ये किसके लिए दिया जाता है, मीजल्स मम्प रुबेला को प्रिवेंट करने के लिए, उनसे बचाने के लिए। और इसकी जो डोज होती है वो zero point five M L इसकी डोज होती है, ठीक है, जो कि मैंने बताया कि सबकुटेनियस रूट से दिया जाता है। और जो रुबेला वैक्सीन होता है वो eleven to thirteen year of age में दिया जाता है, अगर वैक्सीन जो होता है वो टाइम से ना दिया गया हो तो, ठीक है। It can be during the third month of the conception, अगर टाइम से ना दिया गया हो तो रुबेला वैक्सीन को तो क्या करना चाहिए कि ड्यूरिंग जो मंथ ऑफ द मतलब during can be given during और थ्री मंथ, यानी कि जो कंसेप्शन है उससे पहले, उससे तीन मंथ पहले उसको देना चाहिए क्या, रुबेला वैक्सीन, यानी कि कंसेप्ट कंसीव करने से पहले, मतलब प्रेगनेंसी को कंसीव करने के तीन महीने पहले उसको ये वैक्सीन दे देना चाहिए, रुबेला वैक्सीन, ठीक है। कोई भी प्रेगनेंसी प्लान करने से पहले रुबेला वैक्सीन ले लेना चाहिए, अगर टाइम से मदर को रुबेला वैक्सीन नहीं लगा था, इलेवन टू थर्टीन ईयर तक की एज में भी अगर नहीं लगा है तो, ठीक है। तो रुबेला वैक्सीन जो होता है should not be given during the pregnancy, इसलिए अगर नहीं लिया है तो ड्यूरिंग दी प्रेगनेंसी उसको नहीं देना चाहिए। और साइटोमेगालो वायरस जो इन्फेक्शन होता है, अब हम देखते हैं ये वाला साइटोमेगालो वायरस इन्फेक्शन, ये जो होता है ये हर्पिस वायरस डीएनए टाइप होता है, ठीक है। ये इसमें जो डीएनए टाइप वायरस होगा, हर्पिस वायरस डीएनए टाइप होगा, और ये जो वायरस होगा ये saliva, semen, breast milk, cervical secretion इसमें पाया जाता है, ठीक है। और मोड ऑफ ट्रांसमिशन इसमें क्या होता है कि सेक्सुअल इंटरकोर्सेस के थ्रू, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में जैसे कि किसिंग, उसमें ये ड्रॉ मतलब ट्रांसमिट होगा। तो जब अगर ये फ्लू लाइक सिम्टम होंगे can be found the pregnant women, अगर ये प्रेग्नेंट वुमेन में दिख पहुँच जाता है इन्फेक्शन तो फ्लू लाइक सिम्टम उसको देखने को मिलेंगे, ठीक है, जैसे कि कफिंग हो गया, कोल्ड कफ वगैरह, ठीक है। तो women during the during transmission cytomegalo virus, तो इसमें क्या होगा, जो प्रेग्नेंट वुमेन होगी वो थ्रू दी through placenta. तो ये जो होती है ट्रांसमिशन होता है फीटस में, इससे अगर कोई वुमेन इन्फेक्टेड हो गई साइटोमेगालस वायरस से तो वो अपने बेबी में भी क्या करेगी, थ्रू दी प्लेसेंटा वायरस को पहुँच पहुँचा देगी, यानी कि वो बेबी भी इन्फेक्शन इन्फेक्टेड हो जाएगा थ्रू दी प्लेसेंटा, उसको मिल जाएगा इन्फेक्शन, ठीक है। साइटोमेगालो वायरस को कंटिन्यू करते हैं तो ये जो होता है इन्फेक्शन ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, जब वुमेन जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है वो इन्फेक्टेड हो जाती है तो जो इन्फेक्शन होता है वो कहाँ तक पहुँच जाता है, फीटस तक थ्रू दी प्लेसेंटा, जैसे मैंने बताया पहले भी कि ये प्लेसेंटा के थ्रू पहुँच जाता है फीटस तक। तो जो ट्रांसप्लेसेंटल ट्रांसमिशन है, यानी कि प्लेसेंटा के थ्रू जो इन्फेक्शन पहुँच रहा है बेबी तक, usually occur in thirty to forty percent of cases में, यानी कि जो thirty to forty percent cases ऐसे हैं जिसमें कि प्लेसेंटा के थ्रू ये पहुँच जाता है, इसके चांसेस बढ़ जाते हैं इंक्रीज होने के थर्टी टू फोर्टी केसेस में, ठीक है, परसेंट जो केसेस होते हैं। साइटोमेगालो जो वायरस इन्फेक्शन होता है in the foetus can cause the following malformation. तो ये भी कुछ मालफॉर्मेशन बच्चे में देखने को मिलती जहाँ जब ये पहुँच जाता है बेबी तक इन्फेक्शन, तो उसमें क्या होगा, लो बर्थ वेट होगा, यानी कि प्रीमेच्योर डिलीवरी होगी, और वही होगा जो पहले हमने देखे थे कि कोरिडो रेटिनाइटिस हो गया, स्प्लिनोमेगाली हो गई, intrauterine growth retardation, stillbirth, microcephaly, hepatomegaly, deafness, उसको सब बहरापन जिसे बोलते हैं, ठीक है, सुनाई ना देना, और लो लो प्लेटलेट्स काउंट होगा जिसको कि थ्रोम्बोसाइटोपेनिया भी बोलते हैं ना, तो ये हो जाएगा उसमें। तो इसके साथ साथ क्या होगा, a part of this the chances of miscarriage can मतलब also increase in the women. तो इसमें क्या होगा कि इनके साथ साथ ये जो इन्फॉर्मे मालफॉर्मेशन है इसमें जो है इंक्रीज हो जाएँगे उसके मिसकैरेज के चांसेस, यानी कि ये तो होंगे ही होंगे लेकिन इसके साथ साथ मिसकैरेज भी हो सकता है, ठीक है। माई और जो साइटोमेगालस वायरस इन्फेक्शन होता है उसका अगर डायग्नोज करें तो स्पेसिफिक आईजीएम एंटीबायोटिक उसमें मे बी में डिटेक्ट होगी, मतलब वो उसके अंदर प्रेजेंट होगी, ठीक है। और इसका जो प्रिवेंशन होता है कि कोई भी वैक्सीन अवेलेबल नहीं है साइटोमेगालो वायरस को इन वायरस इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है। और जो हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस होता है, ये इसके बारे में देखें तो हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस जो होता है ये एक हर्पिस फैमिली से होता है और it is the two type होता है, ठीक है। ये होता है टाइप वन यानी कि एच एस वी टाइप वन और H S V type two. H S V stand for herpes simplex virus, herpes simplex virus type one, herpes simplex virus type two, ठीक है। तो जो ये हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस, ये जो वन है ये H S V, H S V one हो गया, ठीक है। तो ये मेनली जो इन्फेक्शन होता है ये वाला नंबर वन वाला, ये lips, mouth and faces, face वगैरह में होता है, ये जेनाइटल रीजन का इन्फेक्शन नहीं है हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस, ठीक है। तो आ, ये जो होता है, ये जो होता है सेकंड वाला एच एस वी वाला, ये एसोसिएट विद जेनाइटल रीजन, ये जेनाइटल रीजन का, जेनाइटल लीजन इसमें हो जाता है, यानी कि जेनाइटल ट्रैक का इन्फेक्शन हो जाता है इसमें। ये जो होता है it is thus clear the, the genital tract is infected. इसमें जेनाइटल ट्रैक इन्फेक्टेड हो जाएगी बाय द सरफेस, जो हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस है इसके द्वारा, जो टाइप टू वाला है, इससे जो जेनाइटल ट्रैक होगा मदर का वो इन्फेक्टेड हो जाएगा। और इट्स ट्रांसमिशन क्या होगा कि through the process of sexual intercourse. ये कैसे ट्रांसमिट होता है मदर में? जब वो, जब मदर में क्या होगा, सेक्स, जब सेक्सुअल इंटरकोर्सेस के थ्रू ये उसको मिलता है, ठीक है। तो ये जो हो गया, ये, ये देखिए आप सर, ये टाइप वन वाला है जो कि लिप्स वगैरह में देखने को मिल रहा है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो mother with the active herpes infection, ये देखिए, ये जो कि टाइप वन टाइप टू वाला हो गया जो कि जेनाइटल रीजन में होगा, लीजन में होगा, ये जेनाइटल लीजन इसमें होगा, जो जेनाइटल ट्रैक क्या होगी इससे इन्फेक्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो होता है ये लीजन जो होते हैं, हर्पिस लीजन जो होते हैं ये जेनाइटल ट्रैक में देखने को मिलेंगे, चाहे वो, तो ये सेक्सुअल इंटरकोर्स के थ्रू पहुँच जाता है मदर तक का, ठीक है। और जो infect of the on pregnancy, effect of sorry effect on pregnancy, यानी कि जो प्रेगनेंसी में क्या इफेक्ट होगा, इसका क्या असर पड़ेगा। तो इफ़ अ प्रेग्नेंट वुमेन जो इन्फेक्टेड होगी विद एच एस वी टू, तो उसमें क्या होगा, there is a high risk of transmission to the unborn baby. तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं उसमें, जो बेबी इंट्रायूट्राइन ग्रोथ में है तो उस इंट्रायूट्राइन जिसकी अभी ग्रोथ हो रही है उसमें ये जो होते हैं चांसेस हाई होते हैं पहुंचने के, किसके, एच, ये वाले के, ठीक है, एच एस वी टू के, अगर वुमेन में, जो प्रेग्नेंट वुमेन में ये पाया जाता है सेकेंड वाला। जो transmission of the H S V two जो होता है from a pregnant women to her foetus, यानी कि एक प्रेग्नेंट वुमेन से उसके फीटस में यूजुअली जो होता है ये ट्रांस सेकेंड वाला पहुंचता है। कैसे, ये प्लेसेंटा के थ्रू नहीं पहुंचता, does not occur through the placenta, placenta के थ्रू नहीं पहुंचता। ये कैसे पहुंचता है, transmission occur due to the shedding of the virus, virus के शेडिंग होने से, शेड होने से कहाँ पे, सर्वाइकल रीजन पे उसके और लोअर जेनिटल ट्रैक पे। तो ये जो होता है जब वजाइनल डिलीवरी होती है तब तब ये अनबॉर्न बेबी में पहुँच जाता है ड्यूरिंग, जब ये ब्लिस्टर जो होते हैं वो बर्स्ट होंगे और ये जो वायरस होंगे वो शेड होंगे तो वो बेबी में पहुँच जाएंगे, ठीक है। In addition rupture of membrane, और दूसरा क्या होता है कि जब मेम्ब्रेन रप्चर हो जाती है तो जो इन्फेक्शन होता है वो क्या होता है, can, can also occur in the foetus. तो फीटस में पहुंच सकता है इन्फेक्शन, कैसे कि जो कंटामिनेटेड एमनियोटिक फ्लूइड होता है आफ्टर मेम्ब्रेन रप्चर के, तो उसके थ्रू वो पहुंच सकता है बेबी में, ठीक है। तो ये इस तरीके से ये बेबी में पहुंच जाता है। ये देख लीजिए, इसमें हर वुमेन में जो होता है ये women to delay conception which may decrease their chances of getting pregnant. Herpes अगर उसको आउटसाइड है तो जो चांसेस होते हैं मतलब स्टेरिलिटी के, फर्टिलिटी के चांसेस जो होंगे उसमें, तो वो डिक्रीज हो जाते हैं, उसके chances of the getting pregnancy के डिक्रीज हो जाएँगे, ठीक है। और अगर वो वॉम में है और तब मदर इन्फेक्टेड हो गई तो माँ इसमें क्या होगा कि might be transmitted to the baby and result in neonatal herpes and other complication. Neonatal herpes हो जाएगा, बेबी में भी हो जाएगा हर्पिस और अदर मालफॉर्मेशन भी उसमें कॉम्प्लिकेशन भी हो सकते हैं, ठीक है। हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस इन्फेक्शन में क्या होगा, effect on infection to the on the newborn, तो माइक्रोसिफेली होगी उसमें, ये वाला एबनॉर्मलिटी हो सकती है, मतलब एनॉमलीज, और कोरियो कोरियो कोरियोडोरेटिनाइटिस हो सकती है, सीजर हो सकता है और मेंटल रिटार्डेशन हो सकता है जो कि पहले भी थे, ठीक है। और इसमें क्या होगा कि इसका मैनेजमेंट क्या करेंगे, ऑब्स्टेट्रिक मैनेजमेंट में सिजेरियन सेक्शन करेंगे। जैसे सिजेरियन सेक्शन डिलीवरी में क्या होगा कि if women has active genital H S V second वाला अगर उसमें है इन्फेक्शन, एच हर्पिस एच ये वाला, तो सेकंड वाले में क्या होगा कि वजाइनल डिलीवरी के समय चांसेस ज़्यादा होते हैं, पॉसिबिलिटी टू इंक्रीज हो जाती है इन्फेक्शन का बेबी में स्प्रेड होने के, तो इसलिए जो है ये वाला करना चाहिए सेक्शन, मतलब सिजेरियन सेक्शन, जिससे कि इन्फेक्शन के इस इन्फेक्शन उसमें नहीं पहुंचेगा। और इसमें क्या करेंगे कि एकिक्लोवायर थेरेपी भी देंगे इसमें, एक्लोवायर थेरेपी ये जो होती है after thirty six week of pregnancy इसमें देते हैं if a herpetic lesion is present in the women में, अगर ये प्रेजेंट है तो। तो thank you guys for watching this video and do like share comment and subscribe this channel. और ये फोर्थ ईयर के midwifery से लिया गया था, जो कि है आ, हमने देखा था कि जो आजकल हम जो देख रहे थे कि हाई रिस्क प्रेगनेंसी, उसी का ये एक टॉपिक था, ठीक है। तो मे बी आपको समझ में आया होगा, तो आप कमेंट करिएगा जिससे मोटिवेशन बढ़े। आप लोग कमेंट वमेंट नहीं करते हैं ना, ना आप लोग लाइक करते हैं, तो इसलिए भी थोड़ा आ, हमारा मोटिवेशन कम होता है। तो okay, good bye, take care.